Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे ken saro-wiwa के बारे में। सवाल आपके मन में सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट, कौन थे ken saro-wiwa? तो मैं आपको एक चीज बताता हूं सिंपल सी कि बहुत बड़े इंसान थे तभी पढ़ रहे हो आप, ठीक है। अब इन्होंने कंट्रीब्यूशन क्या दिया है तो देखो चैप्टर से रिलेट करो, आप development के बारे में पढ़ रहे हो। पिछले वीडियोस में मैंने आपको ये बताया कि development के बदले में हमें कॉस्ट पे करना पड़ती है, लाइफ में कुछ भी फ्री नहीं मिलता है, लाइफ लेसन लेके जाओ, ठीक है। उसी तरह से क्या है कि यहां पे आपको जब development की आप बात करते हो तो कहीं ना कहीं आपको कॉस्ट पे करना पड़ती है, social cost, environmental cost pay करना पड़ती है। तो अब ये जो इन्वायरमेंटल कॉस्ट पे करते हैं ना, तो उसके बदले में आखिर होता क्या है पता है कि लॉन्ग टर्म में तो सभी के ऊपर इंपैक्ट पड़ता है, समझाया पिछले वीडियोस में, लेकिन शॉर्ट टर्म में जो अंडर प्रिविलेज्ड है, जो पुअर है, ठीक है, जो वॉइसलेस है, उन लोगों के ऊपर ज्यादा बर्डन आता है development का। development के नाम पे जो, अ, कह सकते हैं प्रिविलेज्ड पोजीशन पे, वो तो development को एंजॉय करते हैं, लेकिन जो अंडर प्रिविलेज्ड है उनके ऊपर बर्डन बढ़ता है, ठीक है, उनका और खून चूसा जाता है। तो इस सेंस में क्या है, इस सेंस में आपको यह देखना है कि ken saro-wiwa ने development के अगेंस्ट जाके एनवायरमेंट प्रोटेक्शन के लिए सोशली जो लोग कॉस्ट पे कर रहे थे, ठीक है, जैसे ओगोनी, ओगोनी लोगों की हम बात करेंगे तो उनके लिए उन्होंने क्या किया, बहुत इंपॉर्टेंट काम किया, बहुत इंपॉर्टेंट, अ, उनका कंट्रीब्यूशन माना जाता है कि उन्होंने राइट्स की बात की है, development की जो कॉस्ट थी उसको चैलेंज किया उन्होंने, ठीक है। और इसी चीज के लिए उन्हें बहुत सारे अवार्ड्स भी मिले हैं, बहुत सारे अवार्ड्स भी मिले और उन्होंने ये कीमत चुकाई, ठीक है। देखो अब किसी ना किसी को तो कीमत देना पड़ेगी, तो उन्होंने अपनी, अ, मतलब कहते हैं अपनी जान निछावर करी है लोगों के लिए, इन्वायरमेंट के लिए। तो उनकी पूरी कहानी मैं आपको बताऊंगा, अच्छे से सुनना समझना, पॉपकॉर्न हो तो बाजू में वो भी रखना और कहानी पूरी सुनते जाना, ठीक है। तो, अ, Ken Saro-Wiwa was an Ogoni by birth, ठीक है। ओगोनी बाय बर्थ क्या है, तो आप जैसे देखोगे नाइजीरिया की कहानी पढ़ रहे हैं हम, ठीक, ये, उम, अफ्रीका है, ठीक है। अब अफ्रीका में आप यहां देखोगे तो यहां नाइजीरिया है ये, ठीक है, ये एक देश है नाइजीरिया। अब नाइजीरिया में यहां पे ये जो रीजन है सदर्न रीजन, ठीक है, ये वाला, ये ओगोनी, यहां पे मतलब ओगोनी पीपल रहते हैं, ठीक। अब ओगोनी कम्युनिटी के जो लोग हैं उन्हीं के एक प्रोमिनेंट लीडर की तरह ken saro-wiwa ने अपने आप को क्या किया, स्टैब्लिश किया था, ठीक। तो he was recognised as an author, journalist and television producer in the 1980s। तो अपने, अ, जीवन के इस टाइम पीरियड में 1980s में उन लोगों ने, उन्होंने मतलब काफी अच्छा काम कर लिया था, ठीक है, एक ऑथर की तरह, एक जर्नलिस्ट की तरह, एक टीवी प्रोड्यूसर की तरह, ठीक, और इन्वायरमेंटलिस्ट भी रहे वो, ठीक है, तो इन्वायरमेंट की तरफ उनका कंसर्न भी रहा है। अब जब आप देखते हो एक आदमी सोशल लाइफ में इतना एक्टिव है तो वो कैसे अपने लोगों को एक्सप्लॉइट होते हुए देख सकता है, ठीक है, और इसी चीज के अगेंस्ट में उन्होंने आवाज उठाई। क्या है, अब देखो मैं कहानी बताता हूं कि आपको मैंने अभी तक इतनी चीजें बता दी है, नहीं भी बताई होगी तो मैं आशा करता हूं कि आपने टेंथ में मेरे से पढ़ा अगर सोशल साइंस, इलेवेंथ में political theory पढ़ी है, तो इतना तो आपको समझ में आ गया होगा कि वर्ल्ड वाइड क्या सिनेरियो रहा है। तो जो अफ्रीका है ना, तो अफ्रीका में जितने भी नेशंस हैं, तो अफ्रीकन नेशंस, अफ्रीका कॉन्टिनेंट उसके अंदर जितने भी नेशंस हैं, तो African nations level of development जो देखोगे तो लेवल ऑफ development बहुत लो है अफ्रीकन नेशंस में, ठीक है, लेकिन बैलेंस आउट तो कर देती है ना नेचर अपने आप को, तो लेवल ऑफ development उतना नहीं, but they are blessed with enormous natural resources, they are having minerals, they are having natural gas, oil, coal, petroleum, क्या चाहिए आपको, गोल्ड, डायमंड, सब मिलेगा अफ्रीका में। तो अफ्रीका की जमीन के नीचे सब कुछ है, ठीक, लेकिन दिक्कत कहां है कि वो सब कुछ होके भी उनके पास कुछ नहीं है। क्यों? क्योंकि जो कॉलोनियल पावर्स थी उन्होंने लंबे समय तक एक्सप्लॉइट किया। अब लो लेवल ऑफ development के चलते वो लॉन्ग टर्म डेप्ट में फंसे हुए हैं अफ्रीकन नेशंस, और फिर वही कॉलोनियल नेशंस अब उनको नियो कॉलोनियलिज्म के नाम पे एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। तो इस तरह से रिसोर्सेज जो थे वो एक्सप्लॉइट होते रहे हैं। अब वही चीज नाइजीरिया की अगर बात करें हम, ठीक है, तो नाइजीरिया में भी जो ओगोनी फार्मलैंड थी, ठीक है, ओगोनी लैंड मतलब नाइजीरिया का वो एक सदर्न पार्ट जहां पे ऑयल रिसोर्सेज थे बहुत ज्यादा, ऑयल रिजर्व्स थे, ठीक है, तो ऑयल रिजर्व्स जो थे तो उन ऑयल रिजर्व्स को एक्सप्लॉइट कौन कर रहा था? जो डेवलप्ड नेशंस की कंपनीज थी, मल्टीनेशनल कंपनीज, वो एक्सप्लॉइट कर रही थी। अब ये सारी चीजें जो है तो ken saro-wiwa ने ऑब्जर्व करी, ठीक है, उन्होंने क्या देखा, तो he observed and reacted to the exploitation around him as the oil and gas industry took riches from beneath the feet of the poor Ogoni farmers and in return left the land polluted and the people disenfranchised. ठीक है, मतलब ken saro-wiwa ने देखा कि यहां के जो लोग हैं उन लोगों की जमीन, उन लोगों की जमीन तो वहां के रिसोर्सेज भी उनके होना चाहिए, लेकिन हो क्या रहा था कि जो मल्टीनेशनल कंपनीज थी उन लोगों ने क्या करा, जो बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रीज थी, ऑयल एंड गैस इंडस्ट्रीज थी, ठीक है, जो अमीरों के द्वारा चलाई जाती थी और नाइजीरियन नेशन के भी कुछ कह सकते हैं पॉलिटिकल कनेक्शन रहे होंगे, ठीक है, तो उन लोगों ने मिलकर क्या करना स्टार्ट कर दिया, जो पुअर ओगोनी फार्मर्स थे उनकी जमीनों पे से ऑयल लेना स्टार्ट कर दिया, ऑयल मतलब ऑयल ड्रिलिंग वगैरह एक्सट्रैक्ट, एक्सट्रैक्ट करना स्टार्ट कर दिया। और दूसरी चीज क्या है कि उसके फायदे जो थे ना, चलो अब आप मे, मेरी जमीन है यहाँ पे ऑयल, अगर ऑयल ड्रिलिंग हो रही है तो मुझे भी एक शेयर मिलना चाहिए, लेकिन क्या होता था, जमीन ही खरीद ली जाती थी और फार्मर्स के पास में कुछ नहीं बचता था, फार्मर्स के पास में कुछ नहीं बचता था। तो इससे, इसके चलते क्या हुआ, इसके चलते एक्सप्लॉइटेशन फील किया उन लोगों ने, ठीक है, ये एक्सप्लॉइटेशन हो ही रहा था। और इस चीज को ऑब्जर्व किया जब ken saro-wiwa ने, तो वो चुप नहीं रहे, ही रिएक्टेड, ठीक है, ही रिएक्टेड। तो अब देखो क्या होता है, उनका आइडिया क्या था, सिंपल साइड देखो उन्होंने बताया, the idea of Ken Saro-Wiwa. तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक सिचुएशन दी कि just imagine that a hidden treasure is found in your backyard. आपके घर के पीछे आंगन में, ठीक है, आपको क्या मिलता है, एक तरह से अगर जैसे देखोगे तो बहुत सारा ट्रेजर मिला है, हिडन ट्रेजर है, उसके अंदर खजाना है। अब वो खजाना आपके घर में मिला तो किसको मिलना चाहिए, कायदे से आपका होना चाहिए ना, ऐसे तो नहीं ना भंडारा करवा दोगे उसमें, ठीक, आप डोनेट करना चाहते हो बात अलग है, लेकिन वो खजाना आपके बैकयार्ड में मिला है तो आपका होगा, ठीक। लेकिन वो फिर दूसरा सवाल देते हैं कि how will you feel if the treasure is taken away little by little by authorities in the name of development, ठीक है। तो अथॉरिटीज क्या, आप जैसे देखोगे तो ओगोनी लैंड में जितना भी ऑयल रिजर्व्स थे उन सारे ऑयल रिजर्व्स को एक्सप्लॉइट कर रही थी अथॉरिटीज, नाइजीरियन गवर्नमेंट, ठीक है। और क्या बोल के कि ये ऑयल से हम एक्सपोर्ट करेंगे, पैसा आएगा, देश का development होगा, ये सारी चीजें। और हो क्या रहा था, ठेंगा, ठीक है, कुछ मिल नहीं रहा था ना। तो उस सेंस में क्या है, उस सेंस में यहाँ पे जो इतना एक्सप्लॉइटेशन हुआ, उस एक्सप्लॉइटेशन को देखते हुए ken saro-wiwa ने बोला तो ये तो क्या है कि हमारा मतलब हमारी जमीन, हमारा ऑयल और एक्सप्लॉइट कोई और कर रहा है, पैसे कोई और कमा रहा है, ठीक है। तो what did he mean by this, तो वही चीज मैंने आपको बताई, उन्होंने बताया कि किस लेवल पे लोग जो है अपने रिसोर्सेस से डिप्राइव्ड हैं, उनका एक्सप्लॉइटेशन हो रहा है। Oil had been found in the region of Ogoni in Nigeria, oil मिला, ठीक है। अब वहां पे क्रूड ऑयल एक्सप्लोरेशन भी चालू हुआ, तो आप बोलोगे इसमें बुरा क्या है, so what's bad in it, तो गलती यही है, वहां पे बुरा यही है कि जो इकोनॉमिक ग्रोथ हो रही थी ना, तो soon economic growth and big business created around it and entangled a web of political intrigues, ठीक है, एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स एंड करप्शन। तो वो जो ऑयल था उससे वहां के लोगों का, ओगोनी कह सकते हैं कम्युनिटी का, नाइजीरिया का development हो सकता था, लेकिन आजू बाजू that whole economic resources were entangled by various evils, जैसे corruption, environmental problems, political interruptions, ठीक है, ये सारी चीजें ने क्या करके रख लिया, घेर के रख लिया। और जो रिसोर्सेस वहां के लोगों के development के लिए हो सकते, यूज किए जा सकते थे, वो क्या है, वो कुछ लोगों के जेब में पैसा भरने के काम में लग गए, ठीक है। तो ये तो देखो एक्सप्लॉइटेशन एक अलग चीज है। दूसरी चीज उन्होंने ये भी बताया, क्या उन्होंने बताया कि क्या हो रहा था, साथ ही साथ में लैंड को पॉल्यूट कर दिया जा रहा था पूरी तरह से, ठीक। फार्मर्स जो थे, तो अब वहां लैंड क्या एनवायरमेंट का पार्ट हो गई ना, तो अब जो फार्मर्स थे जब उनकी जमीन को पॉल्यूट कर दोगे आप, अब एक चीज ये भी समझना कि जब जो क्रूड ऑयल निकलता है, ठीक, थोड़ा सा एनवायरमेंट समझो, क्रूड ऑयल निकलता है तो क्रूड ऑयल जैसा आप पेट्रोल देखते हो ऐसा नहीं निकलता ना, वो तो ब्लैक एकदम टार की तरह निकलता है। तो उसमें क्या रहता है कि वो जब जमीन में अगर स्पिल ओवर हो जाता है पूरा, जैसे अधिकतर आपने सुना होगा कि स्पिलिंग कहाँ हो जाती है, ओशियन के ऊपर हो जाती है, ओशियन सरफेस पे हो जाती है, तब तो दिक्कत होती है। अब जैसे अगर आप क्या है लैंड पे ड्रिलिंग हो रही है ना, तो वहां पे भी स्पिलिंग जो होती है तो सॉइल पूरी तरह से क्या हो जाती है, खराब हो जाती है वहां की, अब खेती नहीं कर सकते हो आप वहां पे। तो इस तरह से वही बताया कि लैंड को पूरी तरह से पोल्यूट कर दिया, वो फार्मर्स क्या करेंगे बताओ, ठीक है, इन्वायरमेंट को कितना नुकसान हो रहा है, वहां की जो वेजिटेब कर दिया गया है पूरी तरह से। तो इन सारी चीजों को देखते हुए समझते हुए क्या एक चीज आप एनालाइज कर सकते हो कि ken saro-wiwa ने भी जब देखा होगा तो उन्होंने आवाज उठाई होगी, ठीक। जैसे हम देखेंगे ना यहाँ पे, तो ये जो पूरा सिस्टम बना के रखा है किसने, बड़े बड़े बिजनेस हाउस ने इकोनॉमिक ग्रोथ को देखते हुए वहां पे जो ऑयल मिला उसको देख के लालच में आ तो गए, लेकिन लालच में आने के बावजूद भी क्या हो रहा है वहां पे आ, कि जिस रीजन में ऑयल मिला ना उस रीजन का ही development नहीं हुआ। ये सारी चीजें ऑब्जर्व की जा रही थी और किसके द्वारा, ken saro-wiwa के द्वारा। As an individual, as an activist आप देखते हो समझते हो तो अन्याय जहां होगा वहां आवाज उठाओगे ना। तो वो यही कहते हैं कि this prevented development of the very region where oil had been found. तो जहां ऑयल मिला वहीं development नहीं हुआ। तो आ, एक तरह से पूछते हैं कि isn't it gross injustice for the people in whose house the treasure has been unearthed, ठीक है, जिसके घर में आपको पूरा का पूरा खजाना मिला है उसका ही development नहीं हुआ, उसको नहीं दे रहे हो, बाकी दुनिया भर में बांट रहे हो, क्या ये जस्टिफाइड है, ठीक है। तो इस तरह से वो आवाज उठाते हैं। अब आवाज कैसे उठाते हैं वो चीज ज्यादा मायने रखती है। और देखो तो Saro-Wiwa led an non violent movement against this injustice. ठीक है, तो ये जो इनजस्टिस अन्याय चल रहा था ना, उसके अगेंस्ट में उन्होंने एक नॉन वायलेंट मूवमेंट स्टार्ट किया। अब देखो नॉन वायलेंस जो है ना, मैंने आपको अभी पिछले चैप्टर में पीस जब समझाया था तो हमने इनिशियली क्या देखा था कि पीस को ऐसा, नॉन वायलेंस को ऐसा कंसीडर करके चले जाता है कि non violence is the weapon of weak, लेकिन ऐसा नहीं है। नॉन वायलेंस जो है, नॉन वायलेंट मूवमेंट जितने होते हैं वो अपने आप में एक अलग ही अपनी पोजीशन बना लेते हैं, क्योंकि उसके मतलब आप देख रहे हो ना कि देखो डर के लड़ के तो हर कोई हर चीज हासिल कर सकता है, लेकिन नॉन वायलेंट तरीके से जो जहां पे उन्होंने वो अचीव किया है, ठीक, महात्मा गांधी की बात कर लो आप, मार्टिन लूथर की बात कर लो, नेल्सन मंडेला की बात कर लो, तो इन लोगों को हिस्ट्री में एक अलग पोजीशन मिलती है। ठीक है, तो ये भी जो स्कूल है, ये भी जो थॉट है, ठीक है, जो पैसिफिस्ट होते हैं तो उन लोगों को भी आप ये नहीं बोल सकते हो कि पैसिफिस्ट बहुत ज्यादा पैसिफिज्म की तरफ चले जाते हैं, बहुत ज्यादा क्या हो जाता है, स्लो हो जाता है, ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है, उस आयुर्वेद और एलोपैथी दोनों ही अपनी अपनी जगह अलग है, दोनों ही अपने अपने रिजल्ट्स प्रोड्यूस करते हैं। वैसे ही क्या है कि वायलेंट मूवमेंट्स, वॉर, एग्रेशन भी अपना काम करता है, लेकिन ऐसा नहीं कि नॉन वायलेंस अपना काम नहीं करता है। वो चीज आपको यहां देखने को मिली। चलो खैर, Saro-Wiwa led a non violent movement against injustice. और इस मूवमेंट में क्या है, इस मूवमेंट में जैसे देखोगे ना तो उन्होंने मूवमेंट क्या स्टार्ट किया, he launch a movement for the survival of Ogoni people, क्योंकि उन्होंने देखा ओगोनी लैंड में जो ऑयल रिजर्व्स मिले हैं उन रॉयल ऑयल रिजर्व्स का फायदा ओगोनी पीपल को ही नहीं मिल रहा है, वहां के लोगों को जिनका ऑयल है उनको नहीं मिल रहा है, ये गलत है ना। और वो सर्वाइव कहां से कर जाएंगे, ऐसे में तो उनका एक्सप्लॉइटेशन हो जाएगा, उनकी जमीन छीन ली जाएगी, उन्हें जगह छोड़ के जाना पड़ेगा। ठीक, तो इन्होंने मोसोप मूवमेंट स्टार्ट किया, movement for the survival of Ogoni people in 1990। ठीक है, अब ये जो मूवमेंट था तो this movement was an open grass root community based political movement. आवाज उठाई, संघर्ष किया, ठीक है, तो कम्युनिटी बेस्ड वहां के सारे लोगों ने मिलकर आवाज उठाई कि ये गलत सिस्टम है। The movement was so effective that by 1993 the oil companies had to pull out of Ogoni. और ये मूवमेंट इतना स्ट्रांग था कि जितनी भी मल्टीनेशनल कंपनीज आई थी 1993 तक सबको ओगोनी लैंड छोड़ के जाना पड़ा, नाइजीरिया का वाला रीजन जहां पे ऑयल था उन्हें खाली करके जाना पड़ा। ठीक है, तो ये क्या हुआ, एक तरह से विक्ट्री हुई है। ठीक है, आप कह सकते हो सक्सेस, हाँ सक्सेस है, लेकिन मैंने आपको हमेशा बताया कि success comes with a price. ठीक है, सक्सेस एक प्राइस के साथ में आती है, वो प्राइस पे करना पड़ी यहाँ पे। ठीक है, तो yes, but Saro-Wiwa paid the price for this. क्या प्राइस पे किया उन्होंने, देखो द मिलिट्री रूलर्स। एक चीज और बता देता हूं, नाइजीरिया में ये जो टाइम पीरियड था 1990 से 1998 तक का, बड़ी उठापटक का टाइम था। क्यों? क्योंकि यहाँ पे डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी में मिलिट्री कूप, मिलिट्री कूप में मिलिट्री डिक्टेटरशिप, ठीक है, किसी का मर्डर हो रहा है, किसी को कुछ चल रहा है, तो इस तरह से बहुत ज्यादा अनस्टेबिलिटी वाला टाइम पीरियड था। ठीक है, तो यहीं पे क्या होता है, जो मिलिट्री रूलर थे इस टाइम पीरियड में 1993 में, तो the military rulers of Nigeria framed him in a murder case and the military tribunal sanctioned him to death. और मिलिट्री ट्रिब्यूनल ने इन्हें मौत की सजा सुना दी। आया समझ में? तो अब देखो, जो इंसान नॉन वायलेंस में विश्वास रखता है वो मर्डर कर सकता है क्या, बताओ? तो वर्ल्ड वाइड इनके लिए जस्टिस की डिमांड उठी थी कि ये गलत तरीके से फंसाया जा रहा है उन्हें। ठीक है, उन्होंने क्या किया, Saro-Wiwa said that the military rulers were doing this at the behest of Shell. ठीक है, शेल क्या है? तो शेल कंपनी का नाम सुना होगा आपने, ठीक है, शेल कंपनी जो इंडिया में भी है, शेल इंडिया, अलग-अलग वर्ल्ड के अलग-अलग पार्ट में ऑयल एक्सप्लोरेशन का काम यही करती है, बहुत बड़ी, बहुत पावरफुल इन्फ्लुएंशियल कंपनी। तो अब इन्होंने देखा कि एक अकेले इंसान ने नॉन वायलेंट तरीके से हमें उसके देश से बाहर निकाल दिया, तो बदले की भावना, ठीक है, तो वही सारो विवा भी कहते हैं क्या कि मिलिट्री रूलर्स अगर मुझे सजा दे रहे हैं, मुझे डेथ सेंटेंस सुना रहे हैं, तो they are doing this at the behest of Shell, मतलब शेल से आज्ञा ली उन्होंने कि शेल कंपनी ने बोला होगा इनको कि, अ, इस आदमी को क्या करते खत्म कर दो, तो उन्होंने मुझे सजा सुना दी, तो उन्होंने ओपनली बोला उस चीज को, ठीक है। तो human rights organisation all over the world protested against this trial and appealed for his release, ठीक है। तो अब देखो क्या बोलते हैं ना कि, अ, अगर आप सही हो तो दुनिया आपके साथ खड़ी रहेगी। तो वही चीज कि यहां पे जब पता चला कि, अ, ken saro-wiwa के साथ इस तरह का अत्याचार हो रहा है, तो world wide human rights organisation वगैरह ने उनके लिए, अ, कह सकते हैं अपील्स की, ठीक है, और उनका ये जो ट्रायल चल रहा था, उन्हें जो पनिशमेंट सुनाई गई थी उसके अगेंस्ट में प्रोटेस्ट भी किया। लेकिन अब वो डोमेस्टिक मैटर था उनका, ठीक है, डोमेस्टिक मैटर था, तो वहां के जो आर्मी रूलर्स थे उन्होंने उन्हें एग्जीक्यूट कर दिया। तो ignoring this world wide protest the Nigerian rulers executed Ken Saro-Wiwa in 1995, ठीक है, may his soul rest in peace. आज हमने टॉपिक पढ़ा है तो एक बार उन्हें और श्रद्धांजलि दे देते हैं। तो इस तरह से क्या है कि उन्होंने एक development के नाम पे आप कुछ भी नहीं कर सकते हो ना, तो उस चीज का एक एग्जांपल यहां दिया। उन्होंने बताया क्योंकि लोग, लोग जो होते हैं तो एक बड़ी कॉस्ट पे करते हैं, एनवायरमेंट एक बड़ी, बड़ी कॉस्ट पे करता है, और जहां सही है वहां सही है, जहां गलत है वहां आवाज उठाना पड़ेगी। ये चीज हमने ken saro-wiwa की स्टोरी से जानी समझी। आशा करते हैं आपको सारी चीजें समझ में आई है। किसी प्रकार का डाउट है feel free to ask in comment section. Magnet Brains पर इसी तरह से क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी subjects, chapters, topic, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमैटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अब चैप्टर के एक अलग सेगमेंट में चले जाओगे आप, ठीक है। आपने देखा development क्या है, डेवलपमेंटल मॉडल्स, ये सारी चीज समझी। अब आप देखोगे कि अल्टरनेटिव मॉडल्स क्या हो सकते हैं। क्रिटिसिज्म है, कॉस्ट पे करना पड़ती है, तो अल्टरनेटिव मॉडल्स क्या हो सकते हैं वो आप नेक्स्ट वीडियो से जानने को मिलेगा। लेकिन उसके पहले, हाँ, उसके पहले आपको, ठीक है, उसके पहले आपको चैप्टर में एक चीज ये भी देखना है कि development जो है क्या हमेशा नेगेटिव टर्म्स में ही देखा जाएगा, इसको और भी कोई तरीका हो सकता है कि एसेस करने का, तो वो हम देखेंगे असेसिंग development में, जो आपका नेक्स्ट टॉपिक है। उसके बाद में फिर हम उसके अल्टरनेटिव मॉडल की बात करेंगे। क्लियर हुआ? तो ये पूरी कहानी है। आ, आशा करता हूं आपको सारी चीज समझ में आई है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.